नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। तो दोस्तों यहाँ पर झारखंड सीजीएल जैसे सीजीएल से संबंधित एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, झारखंड सीजीएल संबंधित आज की जो बैठक में मुख्य बातें सामने निकल कर आ रही हैं, मैं एक एक करके डिटेल्स में आप सभी को बताने वाला हूँ। और एग्जामिनेशन होंगी कि नहीं होंगी और एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होंगे आ, या फिर जो है यहाँ पर क्या दिशा निर्देश दिए गए हैं अधिकारियों को एग्जाम्स को लेकर, यहाँ पर ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, समझेंगे। तो सबसे पहले अब मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि जैसे सीजीएल के लिए जो एग्जामिनेशन है, जो टेंटेटिव डेट है एक तरह से कहिए, जो अधिकारियों को दिशा निर्देश दिया गया है कि 28 जनवरी और 4 फरवरी को राज्य के सभी जिलों में सेंटर में जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना चाहिए, यानी कि विभाग है, यानी कि एसएससी जो है यहाँ पर वो प्रतिबद्ध नजर आ रही है एग्जामिनेशन को लेकर, यानी कि एग्जाम कंडक्ट कराने को लेकर। तो इसी से संबंधित यहाँ पर मुख्य बातें सामने निकल कर क्या आ रही हैं वो चलिए हम लोग यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं, आसानी से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं बता दूं आप सभी को कि जो कल यहाँ पर परसों एक लेटर जारी हुआ था दो तारीख को यहाँ पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से, ठीक है। और ये जो है इंटरनल लेटर है, हालांकि ये अब वायरल हो चुका है, काफ़ी लोगों के पास पहुँच चुका है। तो मैं आप सभी को स्क्रीन में यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। ये लेटर है जिसमें मेंशन किया गया था कि यहाँ पर जो है अट्ठाईस एक दो हज़ार चौबीस को और यहाँ पर चार दो दो हज़ार चौबीस को परीक्षा का आयोजन किया जाना है। और उसके लिए सभी जिले के जो शिक्षा पदाधिकारी हैं वहाँ पर उन सभी को केंद्र अलॉट करने के लिए यहाँ पर जो है वो आ, कहा गया था पहले से भी। और अब जो है यहाँ पर आज के डेट में मीटिंग रखी गई थी, सभी को मीटिंग के लिए बुलाया गया था। तो मीटिंग समाप्त हो चुकी है और मीटिंग के बाद यहाँ पर क्या बातें सामने निकल कर आ रही है वो चलिए हम लोग यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं। तो कुछ जिलों को लेकर यहाँ पर संशय वही बना हुआ था कि कुछ जिलों ने जो है वो अपना आ, सेंटर जो है वो यहाँ पर नहीं आ, जो है वो विवरण जो है वो नहीं दिया है। सेंटर जो है वो कहाँ बनेंगे, कितने कैंडिडेट्स बैठेंगे, सिटिंग अरेंजमेंट कितनी होगी, क्षमता क्या होगी, कहाँ पर सेंटर बनेगा, ये सारे डिटेल्स कुछ जिले से नहीं आए थे, तो उनके लिए भी यहाँ पर आज दिशा निर्देश जारी किया गया है, ठीक है। तो कुछ जिले थे जिनको विवरण अभी भी यहाँ पर देने का मौका दिया गया है। और एग्जामिनेशन को लेकर क्या अपडेट्स यहाँ पर आज के दिन निकल कर आ रही है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो आज की बैठक की अगर हम लोग यहाँ पर मुख्य बातों पर गौर करें तो जिन जिलों ने सीट मैट्रिक्स नहीं दी है उन्हें 10 जनवरी तक का समय दिया गया है, यानी कि जो 10 जनवरी है उस तारीख तक उनको समय दिया गया है कि आप 10 जनवरी तक हमें कंफर्म करिए कि सीट जो है वो कितना आपके पास कैपेसिटी है छात्रों को बैठाने की, यानी कि सीटिंग अरेंजमेंट जो करानी है यहाँ पर करनी है उसमें कितनी क्षमता है और सेंटर कहाँ कहाँ पर जो है वो उस ज़िले में बनाए जा सकते हैं। तो 10 से 11 ज़िले हैं जिन्होंने अपना सीट विवरण जो है वो नहीं प्रदान किया है, यानी कि जो सचिव हैं उनको नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर उन सभी को 10 तारीख तक यहाँ पर देने के लिए कहा गया है, ठीक है। तो ये अभी भी थोड़ा सा ये संशय है कि वो कितना जल्दी दे पाते हैं और नहीं दे पाते हैं, ये बातें सामने निकल कर आएंगी जब 10 जनवरी तिथि आएगी तब, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए मान के चलिए कि यहाँ पर एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने को लेकर काफ़ी प्रक्रिया जो है वो तेज चल रही है और 28 जनवरी 4 फरवरी को एग्जामिनेशन यहाँ पर कंडक्ट कराने की संभावना अभी जो है वो 90 प्लस परसेंट जो है चांसेस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और ये 10 तारीख वाला जो है वो डेट, उसमें कुछ चीज़ें कन्फर्म यहाँ पर होंगी, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी जो है वो करते रहिए, पढ़ते रहिए, अपनी आसानी से यहाँ पर चीज़ों को रिवाइज करते रहिए और उसमें अच्छा यहाँ पर परफॉर्म करने का प्रयास करिए। दूसरी जो बातें यहाँ पर हैं वो है, आयोग ने सभी नोडल ऑफिसर और पदाधिकारियों को स्पष्ट रूप से निर्देश दिया है कि परीक्षा की तिथि में कोई बदलाव संभव नहीं है। यानी कि जैसे ने यहाँ पर सचिव जो है उन्होंने यहाँ पर जो कहिए कि अधिकारी हैं उन सभी सभी को कहा गया है कि आप जो है वो इस तिथि को डेट कट ऑफ डेट जो है मान कर चलें और इसके अनुरूप जो है अपनी पूरी तैयारी करें, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर मुख्य रूप से सामने निकल कर आ रही हैं। और एडमिट कार्ड को लेकर भी यहाँ पर कुछ बातें कही गई हैं कि आयोग के अनुसार जो है वो यहाँ पर 18 जनवरी से एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, ऐसी बातें यहाँ पर कही गई है। ये लिखित रूप में नहीं है, लेकिन मैं आपको यहाँ पर लिख कर समझाने के लिए यहाँ पर ऐसे लिख करके आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। तो ये मुख्य रूप से तीन बातें यहाँ पर निकल कर आ रही हैं कि सभी जो जिले मैट, सीट मैट्रिक्स नहीं दिया, यानी कि जो सीट का विवरण देना है, कितने छात्र बैठेंगे, कितने सेंटर होंगे, इन सभी का विवरण उनको 10 जनवरी तक देना है। और सभी नोडल जो ऑफिसर हैं, पदाधिकारी हैं, उनको स्पष्ट रूप से निर्देश दिया गया है कि इसी तिथि को एग्जाम कंडक्ट करानी है, ये कट ऑफ डेट आप मान करके चलिए। और तीसरी बात है कि 18 तारीख से यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड जो लगभग जो है वो उसके आगे पीछे भी थोड़ा बहुत हो सकता है, एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। तो ये बड़ी अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आ रही है जैसे सीजीएल से संबंधित, ठीक है। तो ये थी बड़ी अपडेट्स यहाँ पर और उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें आसानी से समझ में आ गई होंगी। अगर आपको कुछ डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और मैं कोशिश करूँगा कि आपके डाउट्स जो है वो क्लियर कर दूँ और कोई भी मन में डाउट ना रहे। तो ये एग्जामिनेशन को लेकर यहाँ पर आज की बैठक में जो दिशा निर्देश दिए गए हैं सभी पदाधिकारी को, तो ये मुख्य रूप से यहाँ पर इन बातों पर गौर किया गया है। तो फिलहाल ये अपडेट्स थी, आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स अब तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि आपके दोस्त भी जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।